आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने अपनी स्कूलिंग प्राइवेट स्कूल से कंप्लीट की होगी। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जिन्होंने अपनी स्कूलिंग गवर्नमेंट स्कूल से कंप्लीट की, और काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे भी हैं जिन्होंने अपनी स्कूलिंग सेमी गवर्नमेंट से कंप्लीट की। सेमी गवर्नमेंट का मतलब है कि ऐसे स्कूल जो प्राइवेट तो हैं लेकिन उनको गवर्नमेंट की तरफ से भी फंड दिया जाता है, जैसे डीएवी स्कूल हो गया। और इन स्कूल्स की अपनी अलग-अलग Administration Body भी है। कुछ स्कूल्स सीबीएसई से एफिलेटेड होते हैं, कुछ आईएससी से एफिलेटेड होते हैं, कुछ स्कूल्स एनआईओएस से एफिलेटेड होते हैं, और बहुत सारे स्कूल ऐसे, ऐसे होते हैं जो स्टेट बोर्ड से एफिलेटेड होते हैं, चाहे यूपी बोर्ड हो गया, चाहे बिहार बोर्ड हो गया, चाहे राजस्थान बोर्ड हो गया, हरियाणा बोर्ड हो गया, तमिलनाडु बोर्ड हो गया। और इन स्कूल्स में जो करिकुलम फॉलो किया जाता है, जो टेक्स्ट बुक होती है, उसके लिए भी अलग इंस्टीट्यूट होते हैं, जैसे एनसीईआरटी नेशनल लेवल पे और स्टेट लेवल पे एससीईआरटी। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम इन्हीं चीज़ों की बात करेंगे। हम अलग-अलग जो स्कूल्स हैं, टाइप्स ऑफ स्कूल्स हैं, उसकी बात करेंगे, जो अलग-अलग Administration Body हैं हम उसकी बात करेंगे। तो आप वीडियो को ध्यान से देखिए और आखिरी तक देखिए, और कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके आप ज़रूर, आ, पूछ सकते हैं, और वीडियो अच्छी लगे तब भी अपना फीडबैक ज़रूर दे सकते हैं। तो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
टाइप्स ऑफ स्कूल्स, विद्यालयों के प्रकार। तो सबसे पहले हम देखते हैं गवर्नमेंट स्कूल, सरकारी विद्यालय। फिर गवर्नमेंट एडेड प्राइवेट स्कूल्स के सरकारी सहायता प्राप्त निजी विद्यालय, कि ऐसे निजी विद्यालय जिनको गवर्नमेंट की तरफ से सहायता मिलती है, गवर्नमेंट की तरफ से उनको फाइनेंशियल हेल्प मिलती है। फिर प्राइवेट स्कूल्स, निजी विद्यालय। तो ये तीन जो हैं ये अलग-अलग विद्यालयों के प्रकार हैं, और आप में से बहुत सारे स्टूडेंट कोई गवर्नमेंट से पढ़ा होगा, कोई प्राइवेट से पढ़ा होगा, और कोई गवर्नमेंट एडेड स्कूल से आप सब पढ़कर आए होंगे। फिर अगर हम गवर्नमेंट स्कूल की बात करते हैं, सरकारी विद्यालयों की बात करते हैं, तो अगर इंडिया में हम देखते हैं तो education in India is mainly provided by government schools, कि भारत में जो शिक्षा है मुख्य रूप से सरकारी विद्यालयों द्वारा ही प्रदान की जाती है। कि आज भी हम देखते हैं इंडिया में 50-60% से ज़्यादा स्टूडेंट ऐसे हैं जो गवर्नमेंट स्कूल में ही पढ़ते हैं। इसका मेन रीज़न क्या है कि गवर्नमेंट स्कूल में जो एजुकेशन है फ्री दी जाती है, तो इसलिए ये सभी की पहुंच के अंदर आता है। These schools are run and financed by the central, state and local government की। और जो ये गवर्नमेंट स्कूल है, ठीक है, एक अलग-अलग जो गवर्नमेंट के टाइप्स हैं, तो कुछ स्कूल सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू रन किए जाते हैं, फाइनेंस किए जाते हैं, कुछ स्कूल स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू, तो कुछ लोकल गवर्नमेंट के थ्रू।
Government schools can be categorize into three parts on the basis of management, कि अपने मैनेजमेंट के बेस पर गवर्नमेंट स्कूल को थ्री टाइप्स में आप इसको डिवाइड कर सकते हैं, कैटेगराइज कर सकते हैं। तो कौन-कौन से थ्री ये जो कैटेगरी हैं तो इसके बारे में भी हम जानते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें school run by central government की केंद्र सरकार द्वारा संचालित स्कूल के ऐसे स्कूल जिनको, जिनका एडमिनिस्ट्रेशन और मैनेजमेंट कौन कर रहा है, केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट कर रही है। तो ऐसे कौन-कौन से स्कूल हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं केंद्रीय विद्यालय। These schools are financed and administered by the central government. तो इसमें सबसे पहले आता है केंद्रीय विद्यालय, Jawahar Navodaya Vidyalaya, only for gifted student, कि जो स्टूडेंट रूरल एरिया के टैलेंटेड स्टूडेंट होते हैं तो ऐसे स्टूडेंट के लिए जवाहर नवोदय विद्यालय है। जो बोर्डिंग स्कूल्स होते हैं सिक्स टू ट्वेल्थ, और यहाँ पे बच्चों को पूरी तरीके से फ्री एजुकेशन दी जाती है। फिर हम देखते हैं Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya, only for S C, S T and O B C classes, ठीक है। तो ये भी स्कूल जो है ये भी सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू रन होते हैं। तो ये जो हमने तीन स्कूल देखे, केंद्रीय विद्यालय, जवाहर नवोदय विद्यालय और कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय, ये कुछ ऐसे स्कूल हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू फाइनेंस होते हैं, एडमिनिस्ट्रेट होते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं school run by state government की राज्य सरकार द्वारा संचालित विद्यालय कौन-कौन से हैं। तो these school are finance and administrated by the state government, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं सर्वोदय विद्यालय कि जिन स्कूल्स के नाम के साथ सर्वोदय जुड़ा होता है, सर्वोदय बाल विद्यालय, सर्वोदय कन्या विद्यालय, ये सारे विद्यालय स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में आते हैं। और राजकीय विद्यालय, कई बार हम देखते हैं कि सर्वोदय ना लिखकर राजकीय भी लिखा होता है। तो जिन स्कूल के आगे सर्वोदय, राजकीय इस तरह का टाइटल लगा होता है, वो सारे जो राजकीय मतलब राजकीय, ठीक है। तो इस सारे के सारे विद्यालय स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू चलाए जाते हैं। शासकीय विद्यालय, तो कई जगह राजकीय सर्वोदय ना लिखकर शासकीय भी लिखा जाता है, तो ऐसे स्कूल्स भी जो है वो स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू चलाए जाते हैं। और प्रतिभा विद्यालय, तो ये कुछ ऐसे स्कूल्स हैं जो स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू रन किए जाते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं school run by local government, और कुछ स्कूल्स ऐसे भी होते हैं जो स्थानीय सरकार लोकल गवर्नमेंट के थ्रू चलाए जाते हैं। ये स्कूल्स कौन-कौन से हैं? तो these schools are finance and administered by the local government, ठीक है। तो इन स्कूल्स को हम देखते हैं। म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन स्कूल, जो आपने सुना होगा, S D M C school, N D M C school, M C D school, ठीक है। तो इस तरह के जो स्कूल होते हैं, नगर निगम विद्यालय, ये लोकल जो गवर्नमेंट होती है, ये फिफ्थ क्लास तक के स्कूल होते हैं, तो ये लोकल गवर्नमेंट के थ्रू चलाए जाते हैं, ठीक है।
प्राथमिक विद्यालय, इसको हम प्राथमिक विद्यालय भी कहते हैं, प्राथमिक शाला भी कहते हैं। तो ये कुछ ऐसे स्कूल हैं जो लोकल गवर्नमेंट के थ्रू चलाए जाते हैं। इसके अलावा दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में एनडीएमसी का जो स्कूल है जिसको हम कहते हैं नवयुग, तो नवयुग स्कूल ये ट्वेल्थ क्लास तक है, लेकिन ये भी जो लोकल गवर्नमेंट है NDMC, New Delhi municipal corporation, उसके थ्रू चलाया जाता है। तो कुछ स्कूल जो ऐसे भी होते हैं जैसे हम नाम देख रहे हैं कि जो लोकल गवर्नमेंट है, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर काम करती है, स्थानीय स्तर पर काम करती है, उनके थ्रू स्कूल्स रन किए जाते हैं। अब हम बात करते हैं गवर्नमेंट एडेड स्कूल। अब गवर्नमेंट स्कूल का तो हमने देख लिया कि उसके थ्री टाइप्स हैं, उनके एडमिनिस्ट्रेशन और फाइनेंस के बेस पर हमने देखा कि सेंट्रल गवर्नमेंट के स्कूल, स्टेट गवर्नमेंट के स्कूल और लोकल गवर्नमेंट। अब हम बात करते हैं गवर्नमेंट एडेड प्राइवेट स्कूल की। ऐसे school, these are usually charitable trust run schools that receive partial funding from the government, की आमतौर पर धर्मार्थ ट्रस्ट द्वारा संचालित स्कूल होते हैं जिन्हें सरकार की तरफ से भी फाइनेंशियल सपोर्ट मिलता है। तो ये स्कूल कौन-कौन से हैं? DAV school, Kerala education society, Andhra education society, Sant Nirankari girls senior secondary school, इसके अलावा तमिल से भी होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से बहुत सारे स्कूल ऐसे भी होते हैं जो ट्रस्ट के थ्रू चलाए जाते हैं, लेकिन उनको गवर्नमेंट की तरफ से भी फंड दिया जाता है। तो ऐसे स्कूल्स को कहते हैं गवर्नमेंट एडेड प्राइवेट स्कूल्स। आप इनकी लिस्ट भी गूगल में चेक कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं private school. These schools do not receive any aid from government. इन विद्यालयों को सरकार से कोई सहायता नहीं मिलती। Private schools have been stabilise since the British rule in India, कि जब इंडिया में ब्रिटिश रूल हुआ करता था उस टाइम से प्राइवेट स्कूल चल रहे हैं। अकॉर्डिंग टू करंट एस्टिमेट, कि आज की बात करें तो तकरीबन इंडिया में 29% स्टूडेंट ऐसे हैं जो प्राइवेट स्कूल में जाकर एजुकेशन ले रहे हैं। The medium of instruction in such schools in English, कि प्राइवेट स्कूल में मैक्सिमम हम मोस्टली देखते हैं कि जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन होता है वो अंग्रेजी होता है, इंग्लिश होता है, ठीक है। और mainly private owned school carry the title, और ये प्राइवेट स्कूल है अपने नाम के साथ कौन सा टाइटल लगाते हैं? पब्लिक, जैसे Delhi public school, Deep public school. तो इस तरह से ये ज़्यादातर जो स्कूल है अपने नाम के साथ मैक्सिमम स्कूल नाम के साथ पब्लिक का टाइटल लगाते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं curriculum and school education board कि सारे स्कूल तो हमने देख लिए, लेकिन यहाँ पे इन स्कूल्स में कौन सा करिकुलम फॉलो होता है और इन स्कूल में जो है कौन सा बोर्ड है, ठीक है, जिन जो इनको कंट्रोल करता है, जो इनको एफिलिएशन देता है, जो इनको परमिशन देता है, तो इसको भी हम देखते हैं। तो सबसे पहले state government board of education, राज्य शिक्षा बोर्ड, जैसे यूपी बोर्ड हो गया, बिहार बोर्ड हो गया, राजस्थान बोर्ड हो गया, हरियाणा बोर्ड हो गया, तो इस तरह से हर स्टेट के अपने एजुकेशन बोर्ड होते हैं, ठीक है। तो एक हो गया state government board of education, राज्य शिक्षा बोर्ड। फिर सीबीएसई, बहुत सारे स्कूल जो होते हैं जिनको एफिलिएशन कहाँ से मिलता है, सीबीएसई के थ्रू। तो central board of secondary education, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, तो सीबीएसई भी एक बोर्ड है। इसके बाद हम देखते हैं ISC, Indian school certificate, council for Indian school certificate examination, तो ये भी एक बोर्ड है जो टेंथ ट्वेल्थ के एग्जाम्स कंडक्ट करवाता है, ठीक है। भारतीय विद्यालय प्रमाण पत्र परीक्षा परिषद। इसके अलावा एनआईओएस, जहाँ से स्टूडेंट टेंथ और ट्वेल्थ कोरस्पॉन्डेंस से करते हैं। इसके अलावा बहुत सारे वर्कशॉप प्रोग्राम जो है एनआईओएस करवाता है, तो एनआईओएस भी एक बोर्ड है, एजुकेशन बोर्ड। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान। इसके अलावा आप सब जब स्कूल्स में हो गए तो आपने एनसीईआरटी का नाम सुना होगा, स्कूल की बुक्स में लिखा रहता है, ठीक है। और स्टेट लेवल पे एससीईआरटी, तो सेंट्रल लेवल पे जो एजुकेशन प्लानिंग पॉलिसी जो ये बनाने का काम किसका है, एनसीईआरटी का है, करिकुलम डेवलप करना, बनाना। और स्टेट लेवल पे जो एजुकेशन में जो रिसर्च का काम है, ट्रेनिंग का काम है, वो किसका है, एससीईआरटी का, ठीक है। आपने एनसीईआरटी की बुक्स देखी होंगी और स्टेट लेवल पे जो इस तरह के जो बुक्स बनाने का काम होता है वो एससीईआरटी का होता है। तो ये अलग-अलग स्कूल एजुकेशन बोर्ड और जो ये करिकुलम हमने देखा कि करिकुलम भी बनाना इनका काम होता है और अलग-अलग स्कूल एजुकेशन boards के बारे में हमने देखा। तो आपको ये वीडियो लेक्चर कैसा लगा आप कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।